तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मेथड्स ऑफ irrigation ना। तो लास्ट हमने पढ़ा था मेथड्स ऑफ सोइंग, नेक्स्ट जो है आपका मेथड्स ऑफ irrigation. तो सबसे पहले देख लेते हैं irrigation क्या होता है। Water is an essential element for survival. किसी भी प्लांट के सर्वाइव करने के लिए जो वाटर है वो एक इम्पोर्टेंट एलिमेंट है, है ना। Plants contain almost 90% of water. 100% में से 90% प्लांट में वाटर होता है। Okay, the process of supplying water to the crops is known as irrigation. जो हम वाटर अप्लाई करते हैं irrigation बोलते हैं उसको, है ना। जब भी हम आर्टिफिशियल, अ, वाटर अप्लाई करते हैं किसी क्रॉप को, उसको हम बोलते हैं irrigation. ओके, जिसमें ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट जो है वो होती है। तो डेफिनेशन क्या होगी इसकी, डेफिनेशन देख लेते हैं। It can be defined as the artificial application of water given to land to assist in the production of crops. जो आर्टिफिशियल वाटर हम अप्लाई करते हैं, आर्टिफिशियल एप्लीकेशन देते हैं, सॉइल को लगा लो या क्रॉप को, okay, to assist the production of crop. जो हमारी क्रॉप की जो प्रोडक्शन है वो मतलब ज्यादा हो, उस सप्लाई को क्या बोलेंगे, irrigation. Okay, and this is how we can define the irrigation. तो, अ, एक बार दोबारा रिपीट कर देता हूँ जो डेफिनेशन इसकी है। It can be defined as the artificial application of water given to land to assist in the production of crops. Okay, next is parts. कितने पार्ट्स में इसको डिवाइड कर सकते हैं, कितने टाइप की होती है जो irrigation है, हम कैसे कैसे अप्लाई करते हैं। तो जो ब्रॉड वे है, बेसिकली जो बेसिक टू वे में हम इसको डिवाइड करते हैं, there are two basic methods. First surface irrigation और सेकंड जो है सब सरफेस irrigation. एक तो जब हम सरफेस के ऊपर से जब अप्लाई करते हैं वाटर को, उसको सरफेस irrigation बोलते हैं। जब हम डायरेक्टली रूट जोन में अप्लाई करते हैं वाटर को, प्लांट की जो रूट्स होती है ना, वो, अ, सॉइल के नीचे होती है, जमीन के नीचे होती है, सब सॉइल में होती है। जब हम डायरेक्टली रूट जोन में अप्लाई करते हैं वाटर को, तो उसको बोला जाता है सब सरफेस irrigation. Okay, clear.
अब वन बाय वन हम इसको डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट जो है सरफेस irrigation. सरफेस irrigation क्या होता है? It consist of a broad class of irrigation methods. Okay, इसमें काफी जो irrigation मेथड्स जो हैं मोस्टली जो 80% मेथड्स हैं वो सरफेस irrigation के अंडर आते हैं। Okay, it consist of broad class of irrigation methods in which water is distributed over the soil surface. जो सॉइल के सरफेस के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ऊपर अप्लाई किया जाता है, उसको हम सरफेस मेथड बोलते हैं, है ना। सरफेस बाय ग्रेविटी फ्लो, जो ग्रेविटेशनल फोर्स होती है, ओके, उसके बारे में इतना ज्यादा डीप में पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। ग्रेविटेशनल फोर्स वो फोर्स होती है जो मतलब एक अर्थ की जो अपनी फोर्स होती है, जिससे कि वो वो सारी जो आ, कोई भी आइटम्स हैं, कोई भी चीजें, कोई भी चीज है अपनी ओर खींचती है ना। तो जो अपने आप होता है, जैसे वाटर को हमने एक जगह पे हमने ड्रॉप गिरा दी, वो अपने आप इस साइड या उस साइड मूव होती है, तो किसके कारण होती है? ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण, उसको ग्रेविटी फ्लो बोला जाता है, ठीक है। तो ग्रेविटी फ्लो से, ग्रेविटी फ्लो से वाटर जिस ओर जाता है, मतलब हमने एक एंड से, हमने एक एंड पे अप्लाई कर दिया वाटर, अब वाटर पानी की मर्जी है वो किस किस कोने में हमारी जो फील्ड है, फील्ड के किस कोने में पहले जाएगा, किस कोने में बाद में जाएगा, ठीक है, ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण। ओके, तो उसको हम बोलते हैं surface method. The irrigation water is introduced into level or greater furrows or basins gated by a turnout structures and is allowed to advance across the field. इसमें क्या होता है, जो सिंपली अगर मैं आपको बताऊं कि हमारा फील्ड है, है ना, वो हमारा जो मेन वाटर चैनल है उसके साथ अटैच होता है। तो मेन वाटर चैनल से जब हम वॉल को ओपन कर देते हैं और वाटर को अलाउ करते हैं कि पूरे फील्ड में कहीं आ, कहीं वाटर जो पहले पहुंच रहा है, कहीं आ, किसी जगह वाटर जो बाद में पहुंच रहा है, ओके, तो उस मेथड को क्या बोलेंगे? सरफेस irrigation, जो कि gravitational force, gravitational gravity flow के कारण वाटर जो है किसी भी डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब रहेगा वो हमारे फील्ड में ही, लेकिन एक एंड पे पहले चला जाएगा, एक एंड पे दूसरे में चला जाएगा, बाद में चला गया जाएगा थोड़ा सा, ओके, तो उस पे हमारा कंट्रोल नहीं रहता कि कौन से एंड पे पहले जाएगा, ठीक है। इसके अंडर काफी मेथड्स हैं जिसमें हम कई आ, कितना जो हमारा कंट्रोल है कि कौन से एंड में जाए, कौन से एंड में बाद में जाए, तो आगे इसको फर्दर जो है वो हम डिवाइड करेंगे। Okay, types of surface irrigation, अब इसकी टाइप्स हैं कि कितने टाइप के सरफेस irrigation होती है। Okay, first is uncontrolled surface irrigation, अनकंट्रोल्ड सरफेस irrigation जिसमें कि ऐसी सरफेस irrigation जिसमें कि हमारा कोई भी कंट्रोल नहीं होता, ना तो हमारा आ, जो डायरेक्शन होती है उस पे कंट्रोल होता है, जो वाटर की डायरेक्शन पे कंट्रोल होता है, ना ही वाटर की अमाउंट पे कंट्रोल होता है। कई बार वाटर की अमाउंट पे तो हम कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन डायरेक्शन पे कंट्रोल नहीं होता, तो उसको हम बोलते हैं अनकंट्रोल सरफेस irrigation. जैसे कि फ्लडिंग मेथड, एक ही इसके अंडर मेथड आता है जिसको कि फ्लड irrigation भी बोलते हैं या फ्लडिंग मेथड बोल सकते हो आप। सेकंड जो कंट्रोल सरफेस irrigation है, ऐसा सरफेस irrigation मेथड जिसमें कि हमारे पास कंट्रोल होता है कि पहले वाटर कौन से प्लॉट में जाएगा या किस एंड पे हमारे फील्ड के किस एंड पे पहले जाएगा वाटर, किस एंड में बाद में जाएगा। ओके, तो जिसपे ये सब हमारे अंडर कंट्रोल होता है तो उसको हम बोलते हैं कंट्रोल सरफेस irrigation मेथड। इसके अंडर कौन कौन से मेथड होते हैं? चेक बेसिन मेथड है, रिंग बेसिन मेथड है, बॉर्डर स्ट्रिप मेथड होता है एक, और लास्ट में जो है फरो मेथड। तो जो चार हमारे इसके अंदर मेथड हैं, check basin, ring basin, border strip and furrow method. One by one इनको हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो अनकंट्रोल्ड के अंडर जो हमारा सरफेस irrigation है वो दो टाइप्स का होता है, कंट्रोल्ड और अनकंट्रोल्ड। अनकंट्रोल्ड के अंडर हमारे पास एक ही मेथड है जिसको कि फ्लडिंग मेथड बोलते हैं या फ्लड irrigation बोलते हैं। कंट्रोल सरफेस irrigation के पास आ, के अंडर हमारे पास फोर मेथड होते हैं, check basin, ring basin, border strip और फरो मेथड। ओके, क्लियर। तो नेक्स्ट जो है वन बाय वन हम इनको डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट हमारा जो मेथड है वो है फ्लडिंग मेथड। फ्लडिंग जो कि फ्लड irrigation बोलते हैं, जो कि अनकंट्रोल्ड irrigation मेथड के अंडर आता है। ये अकेले ही एक ही मेथड है जो कि अनकंट्रोल्ड irrigation के अंडर आएगा। ओके, क्या होता है इसमें? Water is allowed from channel into the field without much control on alter side of the body. जो फ्लड irrigation होती है ना, इसमें जैसे कि आप राइट हैंड साइड में देख भी सकते हो कि आ, ये थोड़ा सा स्ट्रिप मेथड जैसा लग रहा है, लेकिन फ्लड irrigation में ये जो आपके पास नीचे वाला पोर्शन है इसको हम फ्लड irrigation बोलेंगे। फ्लड irrigation में जिसमें कि हमारे पास कोई बॉर्डर स्ट्रिप्स नहीं होती, कुछ नहीं होता, खाली हम अपने फील्ड में जो आ, अपने वाटर को छोड़ देते हैं, इरिगेट कर देते हैं फील्ड को, जैसा कि पैडी क्रॉप में होता है, है ना। जब ट्रांसप्लांटिंग करनी होती है तो उससे पैसे उससे पहले जब हम अप्लाई करते हैं ना वाटर को राइस में, तो उसको हम फ्लड irrigation बोलते हैं। ओके, खाली हमारे पास जो बॉर्डर पे बॉर्डर पे जो वाटर को रोकने के लिए हमारे पास बंड्स होती हैं, उससे फील्ड के अंदर जो है वो कोई बंड्स नहीं होती। It covers the entire field and move almost on guider. जो हमारा इसमें वाटर है वो सारे के सारे हमारे फील्ड को कवर करता है और बिना किसी गाइडेंस के आ, वो मूव करता है एक प्लेस से दूसरी प्लेस हमारे फील्ड में। The height of bunds around the field, जो बंड्स होती है ना उसकी हाइट थोड़ी सी ज्यादा होती है, क्योंकि पूरा जब अगर छोटे से प्लॉट में हम वाटर को कंट्रोल करना है उसके लिए छोटी बंड्स भी आ, कम हाइट वाली बंड्स भी चल जाती हैं, काम चल जाता है। लेकिन अगर ज्यादा बड़ा फील्ड है उसके वाटर वो क्योंकि वाटर भी ज्यादा पुश करता है ना जो बंड्स हैं, तो बंड्स की हाइट भी ज्यादा होनी चाहिए और उनकी जो ब्रेथ है वो भी अच्छी होनी चाहिए, ताकि जो ज्यादा फोर्स लगती है वाटर की तो उसको इजिली वो रोक सके। कितनी जो हमारी फील्ड की जो हमारी बंड्स होती हैं हाइट कितनी होनी चाहिए, 15 सेंटीमीटर। ओके, 15 सेंटीमीटर हाइट अगर है तो वो इजिली जो है वाटर को कंट्रोल कर सकती है। नेक्स्ट जो मेथड है, अब सरफेस irrigation के अंडर है ये। सरफेस irrigation के अंडर कंट्रोल्ड irrigation मेथड में, तो फर्स्ट हमारा मेथड है कंट्रोल irrigation में, कंट्रोल सरफेस irrigation मेथड में first is check basin method. It is the most common method of irrigation. ये ज्यादातर क्रॉप्स में ये मेथड ही अडॉप्ट किया जाता है। ओके, जब इसके बारे में पूरा डिस्कस कर लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या आ, कि कैसा इसका जो लेआउट है वो बनेगा। The field is divided into small plots surrounding by small bunds on our four side. इसमें क्या होता है कि हमारे पास लैंड है, थोड़ी जितनी भी लैंड है, एक एकड़ लगा लो, तो उस लैंड को क्या किया जाता है कि छोटे छोटे प्लॉट्स में डिवाइड कर लिया जाता है। ओके, जो कि चारों ओर से बंड्स के द्वारा कवर हो जाती हैं। तो छोटे छोटे प्लॉट्स में जब हम डिवाइड करते हैं और इन प्लॉट्स को पहले जो सब चैनल के थ्रू कनेक्ट किया जाता है और सब चैनल को मेन चैनल जो है मेन वाटर लाइन से अटैच किया जाता है। ओके तो पहले वाटर जो मेन हमारा वाटर चैनल है वहाँ होगा, वहाँ से फिर हम सब चैनल जो बने होंगे छोटे छोटे उसमें वाटर को अप्लाई करेंगे, उसमें वाटर को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, भेजेंगे। और उसके बाद क्या होगा कि सब चैनल से प्लॉट में जो है हमारा वाटर जाएगा। तो उससे क्या होता है कि हमारा कंट्रोल हो जाएगा, क्योंकि जो मेन चैनल से किस वाटर सब चैनल में, मेन चैनल से किस सब चैनल में हमने अप्लाई वाटर को डिस्ट्रीब्यूट करना है, वाटर को अप्लाई करना है, वो हमारे कंट्रोल में है। अब एक कंट्रोल और है कि सब चैनल से कौन से प्लॉट में वाटर को भेजना है है ना? तो यहाँ पे हमारे पास कंट्रोल हो गया ना कि पहले हम डिसाइड करेंगे कौन सब चैनल कौन सा है, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि कौन सा प्लॉट। ओके, तो इस तरीके से हमारे पास जो है इसको इसलिए बोला जाता है कंट्रोल सरफेस irrigation, जिसमें कि हमारे पास कंट्रोल होता है कि कौन सा जो, अगर आपके पास ये कंट्रोल है तो आप डिसाइड कर सकते हो कि इस प्लॉट में हमने जो वाटर अप्लाई पहले करना है, इस प्लॉट में हमने वाटर अप्लाई बाद में करना है। तो जो रिसर्च वगैरह लगती है ना यूनिवर्सिटीज में, जो स्टेट आपके कृषि विज्ञान केंद्र हैं वहाँ पे जो रिसर्च वगैरह लगती है, तो उसमें ये बहुत जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। क्योंकि ऐसे ही होता है कि रिसर्च क्यों कंडक्ट की जाती है, क्योंकि देखा जाता है कि इसको, क्योंकि पानी को सेव करना है, वाटर को सेव करना है, तो उसमें देखा जाता है ट्रीटमेंट लगाकर कि किस क्रॉप में अगर दस ट्रीटमेंट लगाए जाते हैं, उसमें फर्स्ट में जैसे हम दस लीटर अप्लाई कर रहे हैं पानी या फाइव irrigation अप्लाई कर रहे हैं, दूसरे में फिर कंपेयर किया जाता है उसमें फोर कर देते हैं, थर्ड में फिर थ्री कर देते हैं, जो फोर्थ है उसमें टू irrigation, मतलब ऐसे कि ज्यादा irrigation और कम irrigation को आपस में कंपेयर किया जाता है और बाद में प्रोडक्शन देखी जाती है। अगर एक दो irrigation कम करने से हमारी प्रोडक्शन पे इफेक्ट नहीं पड़ता तो उस तरीके से हम वाटर को सेव कर सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से ये जो वाला चेक बेसिन मेथड है एक इम्पोर्टेंट मेथड है जिसमें कि हम वाटर को सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं पानी को। Water from head channel is supplied to the field after another. जो हेड हमारा चैनल होता है उससे आ, एक के बाद एक प्लॉट को हम जो वाटर है वो अप्लाई करते हैं। The size of the check basin, जो हमारा प्लॉट साइज होगा ना हमारा, उसको चेक बेसिन बोलते हैं। चेक बेसिन मतलब प्लॉट, जो उसका साइज होगा वो four metre into three metre हो सकता है, चार मीटर जो लंबाई होगी, थ्री मीटर चौड़ाई हो सकती है, या six metre into five metre हो सकता है, छह मीटर चौड़ाई और छह मीटर लंबाई और पाँच मीटर चौड़ाई भी हो सकती है। ओके, तो ये डिपेंड करता है कि हमारा जो साइज कितना है मेन फील्ड का, या हम क्रॉप कौन सी ग्रो कर रहे हैं। Okay, this was all about the check basin method. तो नेक्स्ट जो मेथड है वो है ring basin. Ring, ring basin क्या होता है? रिंग मतलब जो रिंग गोल होती है ना, सर्कुलर इन शेप होती है, है ना। तो जब हम जो ट्रीज होते हैं, ओके, जो दरख्त लगाए जाते हैं, उसके चारों ओर आपने देखा होगा कि जो भी हम वाटर अप्लाई करने के लिए जो भी हम बनाते हैं, ओके, जो आ, गड्ढा सा हम बनाते हैं, तो वो रिंग बेसिन होता है, मतलब गोल गड्ढा सा बनाते हैं ना, गोल बनता है जो, तो इसलिए उसको बोला जाता है रिंग बेसिन मेथड, जो कि ट्रीज के ट्रीज को वाटर अप्लाई करने के लिए बनाया जाता है। ओके, जैसा कि आप देख भी सकते हो, ये वाला जो गोल रिंग है एक ट्री के अराउंड हमने बना रखी है, तो इसको हम बोलते हैं ring basin method. It is suitable for fruit trees. जो फ्रूट ट्रीज होते हैं ऑर्चर्ड्स में जो बाग लगाए जाते हैं ना, उसमें ये वाला मेथड फॉलो होता है। Basins are made around the tree. Basins are generally round in shape. ये राउंड इन शेप होते हैं, ओके, स्फीयर शेप होते हैं, मतलब गोल गोल होते हैं ये, ताकि जो वाटर है इक्वल प्रोपोर्शन में हर एक ट्री को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो बाग वगैरह में कैसा होता है कि ये एक दूसरे से अटैच होते हैं, तो जब पहले वाला जो ट्री है वो इरिगेट हो जाता है, उसको पानी मिल जाता है, तो बाद में जो जो सप्लाई है वाटर की वो दूसरे प्लांट को दे दी जाती है। थर्ड जो मेथड होता है वो है border strip method. Border strip method क्या होता है कि जब हम फील्ड को थोड़ा सा ज्यादा लंबाई में या ज्यादा चौड़ाई में हमारा फील्ड है, तो उसमें हम प्लॉट्स में डिवाइड नहीं करते फील्ड को, ओके, उसके बॉर्डर के अराउंड ही हम जो है अपनी बंड्स बना लेते हैं। Okay, these parallel earth ridges are form to guide the flow of water. इसमें जो जैसा कि आप देख सकते हो कि एक साइड जो क्रॉप लगा रखी है, क्रॉप की चार और पाँच, चार या पाँच लाइन, छह तक भी हो सकती है, दस तक हो सकती हैं, ये वाली लगा रखी है, है ना, और बीच में एक जो है हमारा वाटर चैनल है। ओके, इज इट विजिबल? तो वाटर चैनल है बीच में, है ना, तो इसमें वाटर फ्लो करता है, इसमें वाटर जो है फ्लो करता है, ताकि जो दूसरे वाले इसमें ज्यादा वाटर होता है, okay, as compare to other lines.
बाकी जो लाइंस होती हैं उसके कंपेरेटिव एक मेन लाइन होती है, उसमें ज्यादा वाटर होता है। ओके, ताकि अगर ऊपर की ओर पानी कम भी हो तो सीपेज के थ्रू जो वाटर है वो इजिली प्लांट को मिल सके। ओके, तो इसमें हमारे फील्ड को पूरी पूरी जो है पैरेलल रिजेस में डिवाइड कर लिया जाता है ताकि क्रॉप को हम इजिली इरिगेट कर सकें और जो वाटर की आ, जो सेविंग है वो भी ज्यादा हो सके। Okay, length of strips ranges from three to five metre. जो लेंथ होती है स्ट्रिप की ये लंबी होती है, तीस मीटर से लेके पचास मीटर तक लंबी हो सकती है ये। ओके, और जो इसकी विड्थ होती है, जो चौड़ाई होगी वो तीन मीटर से लेके पाँच मीटर तक हो सकती है। ओके, तो जैसे एक साइड से दूसरी साइड वाटर कैसे मूव करेगा, अगर थोड़ी सी स्लोप रखेंगे, है ना, तो स्लोप कितनी होनी चाहिए, 0.1% से लेकर 1% इसमें स्लोप भी होनी चाहिए। ओके, सो ये हमारा जो थर्ड मेथड है border strip method. Next is furrow method. Furrow क्या होती है? फरो जो आ, हम जिसके अंडर जो है वाटर मूव करता है, छोटी छोटी, एक तो मेन irrigation चैनल होता है, वाटर irrigation चैनल। ओके, एक अगर उसका साइज थोड़ा सा कम कर दें तो उसको हम बोलते हैं फरो। ओके, जैसा कि आप लोग इसमें देख सकते हो, यहाँ पे जो प्लांट्स लगा रखे हैं, ओके, दो रोज के बीच में जो जहाँ पे पानी हमारा रुका हुआ है उसको हम फरो बोलते हैं। ओके, इसमें क्या होता है, furrows are made along all across the flow. जो जैसे कि फ्लो जो है हमारा एक साइड से लेके एक फील्ड के ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट है पे फ्लो है, तो जो फरोज हम बनाएँगे ना वो ए से बी की ओर नहीं बनाएँगे, वो इसके अक्रॉस बनाएँगे। मतलब कि वहाँ पे जो आ, आ, फरो जो फ्लो है वो इस तरीके से बने ताकि जो पानी ए से बी की ओर जाए और जो हमारी फरो बनेगी वो एक इसको इंटरसेक्ट करे। ओके, इसके अक्रॉस बनाएँगे ना कि इसके अलोंग। तो फरोज हम जो है फ्लो के अक्रॉस बनाते हैं। नेक्स्ट जो है फरो मेथड में water infiltrate from the bottom and side of the furrow moving downward and laterally to wetting the soil. जो वाटर इसमें कैसे मूव करता है कि वाटर जो है इन्फिल्ट्रेट करता है। इन्फिल्ट्रेट क्या, इन्फिल्ट्रेशन क्या होती है कि वाटर की जो डाउनवर्ड मूवमेंट होती है ना, सरफेस से जब सब सरफेस में जाता है वाटर तो उसको हम इन्फिल्ट्रेशन बोलते हैं। तो वाटर मूव कैसे करेगा कि जैसे अक्रॉस है फ्लो की ओर ही जाएगा, लेकिन हमारी स्लोप जो है वो अक्रॉस है, तो पहले जो हमारी रिज बनी होगी उसमें पहले सीपेज होगी, सीपेज के बाद जो है वाटर मूव करेगा।
Okay, this was all about the furrow method. Next जो है, अब हमारा ये सरफेस irrigation यहाँ पे कंप्लीट होता है। सरफेस irrigation में हमने जो डिस्कस करना था कि कंट्रोल्ड और अनकंट्रोल्ड मेथड होते हैं, उसके अंडर हमने अनकंट्रोल्ड का एक मेथड और कंट्रोल्ड के चार मेथड हमने जो है वो डिस्कस कर लिए हैं। अब सरफेस, सब सरफेस irrigation क्या होता है? सब सरफेस सरफेस मैंने आपको बताया है कि जब डायरेक्टली हम अप्लाई करते हैं रूट जोन पे, ओके। उससे पहले एक मेथड जो है स्प्रिंकलर irrigation है, ये सरफेस मेथड ही होता है, ओके, ये डिस्कस कर लेते हैं। स्प्रिंकलर irrigation आप लोगों को पता ही होगा कि वाटर is applied spray और as rain over the crop. जो वाटर है इसमें एज ए स्प्रे, जैसे कि हम स्प्रे करते हैं वैसे अप्लाई किया जाता है, या रेनफॉल की फॉर्म में अप्लाई किया जाता है, जैसे कि रेन ड्रॉप्स होती हैं। Okay, rate of the water delivery is less than hundred litre per hour. जो एक घंटे में कितना वाटर जो है वो डिलीवर किया जा सकता है एक स्प्रिंकलर सिस्टम से, वो है हंड्रेड लीटर पर आवर, एक हजार लीटर एक घंटे में। It operates at the pressure of greater than 2.5 hours and through water as a separate up to a distance of greater than 100 meter. 2.5 hours इसका प्रेशर होना चाहिए, ओके। और जो लेंथ होगी, कितनी दूर वाटर हम जो है स्प्रे कर सकते हैं, तो वो जो लेंथ है वो है 10 मीटर, ओके। तो स्प्रिंकलर irrigation के लिए क्या क्या चाहिए? एक पंप सिस्टम होना चाहिए, उसके लिए एक आपके पास जो पाइप्स होनी चाहिए जो कि कनेक्टेड होनी चाहिए, वेल कनेक्टेड है ना, वेल कनेक्टेड पाइप्स होनी चाहिए। और लास्ट में एक आपके पास जो स्प्रिंकलर सिस्टम होता है, जो स्प्रिंकलर होते हैं वो होने चाहिए, जो कि जहाँ से कि वाटर जो है फाइनली फील्ड में ट्रांसफर किया जाता है, फील्ड में स्प्रे किया जाता है, ओके। तो ये एक कॉस्टली सिस्टम है जो कि ज्यादातर ये किस एरिया में अडॉप्ट किया जाता है, जहाँ पे पानी की जो सप्लाई है वो कम है, या ये हिली एरियाज में भी अप्लाई किया जाता है, क्योंकि कोई और मेथड उसमें काम नहीं कर सकता, ओके। तो ये एक कॉस्टली मेथड है, लेकिन कंडीशंस के अकॉर्डिंग हम इसको अडॉप्ट कर सकते हैं। अगर कोई और मेथड हम नहीं यूज कर सकते तो then sprinkler is the best method.
Next is sub surface irrigation. Sub surface क्या होता है कि ये देखो क्रॉप लगा रखी है ना, यहाँ तो आप इजीली देख सकते हो, और नीचे ये जो एक पाइप है और पाइप में दो कट लगे हुए हैं, एक तो बिल्कुल ही लेफ्ट हैंड साइड है, एक थोड़ा सा बीच में। तो ऐसे कट लगे होते हैं, यहाँ पे ड्रिपर्स भी लगाए जा सकते हैं, क्योंकि इसको, अ, सर्फ-, सब सरफेस irrigation में एक ही मेथड होता है, वो कि उसको ड्रिप irrigation या ट्रिकल irrigation भी बोलते हैं। ओके, उसमें यहाँ पे ड्रिपर्स भी लगाए जाते हैं। मेन जो एम है हमारा सब सरफेस irrigation में, मेन एम जो है हमारा कि हमने वाटर अप्लाई करना है डायरेक्ट रूट जोन पे, चाहे, अ, हम पाइप के थ्रू वहाँ पे कट लगा के वाटर अप्लाई करें, या वहाँ पे ड्रिपर्स जो कि बूंद बूंद करके पानी को छोड़ते हैं जमीन में, सोयल में, या हम उसका यूज करें। ओके, तो इसको बोलते हैं sub surface irrigation। Consist of methods thereby irrigation water is applied below the soil surface. इसमें जो हम वाटर अप्लाई करते हैं वो सॉइल सरफेस के नीचे होता है, इसलिए इसको सब सरफेस irrigation बोलते हैं। The specific type of irrigation method varies depending upon the water table. When the water table is below the surface, अगर वाटर टेबल ज्यादा डाउन है तो उस केस में हम जो है इस मेथड को इजीली अडॉप्ट कर सकते हैं। ये एक, अ, वाटर सेविंग मेथड है, कॉस्टली तो है थोड़ा सा, लेकिन इससे हमारी जो वाटर की है वो, अ, अमाउंट जो है वाटर सेव करने की वो बहुत ज़्यादा होती है। ओके, तो कौन सा मेथड है इसके अंदर? ड्रिप irrigation, इसको ट्रिकल irrigation भी बोलते हैं। ये पाइप दे सकते हो इस तरीके से, जो हमारे फील्ड में पाइप्स लगाते हैं हम लोग, जिससे कि, अ, ड्रॉप जो है वन बाय वन जो इमिट करती हैं, अ, ड्रिप करती हैं सॉइल में। System और method of micro irrigation where is water applied through emitters through the soil surface as blocks और स्मॉल फील्ड। इसमें क्या होता है, ये एक सिस्टम होता है जिसमें कि वाटर को अप्लाई किया जाता है सॉइल में with the help of drip system. Okay, इसमें क्या होता है कि जो हमारे ड्रिप्स होती है ना, बिल्कुल एंड पे ड्रिपर्स लगे होते हैं, जो कि पहले एक बूंद छोड़ते हैं, बाद में एक एक करके, मतलब वन बाय वन जो ड्रॉप है वो प्रोवाइड करते हैं सॉइल में। ओके, ड्रिपर्स किससे कनेक्ट होते हैं? जो ड्रिपर्स होते हैं वो पाइप से कनेक्ट होते हैं, और पाइप किससे कनेक्ट होती है? पंप सिस्टम से। ओके, तो पंप करके वाटर को पहले पाइप में भेजा जाता है और प्रेशर से जो वाटर है वो ड्रिपर्स के थ्रू सॉइल में चला जाता है। इसको बोलते हैं drip irrigation। Okay, it consist of main line, Such line and emitters, जो स्मॉल लाइन हो सकती हैं, एमिटर्स हो सकते हैं, ओके, जो कि वाटर को सेव करते हैं 50 से लेकर 70%। अगर हम फ्लड irrigation से कंपेयर करें इसका, तो हमारा वाटर जो है कितना हम वाटर सेव कर सकते हैं, 50 से 70% वाटर जो है ड्रिप irrigation का यूज करके हम लोग जो है वो सेव कर सकते हैं। ओके, तो इस मेथड को जो यूज अगर आ, इसका यूज जो है वो बढ़ सके तो जो हमारा वाटर सेव करने की कैपेसिटी है वो भी इंक्रीज हो सकती है। अब अगर आपके पास कोई है एग्जांपल है तो कौन से क्रॉप में हम इसको अडॉप्ट कर सकते हैं? एक दो क्रॉप के नाम बताओ मेरे को जिस क्रॉप में हम इसको अडॉप्ट कर सकते हैं। हाँ यस, इसको हम वेजिटेबल्स में अडॉप्ट कर सकते हैं, कोई फ्लावर क्रॉप्स होती हैं उसमें फ्लावर्स में अडॉप्ट कर सकते हैं। जो वेजिटेबल जैसे टोमेटो होगी या चिली होगी, कैप्सिकम होगी, कैबेज होगी, ओके। जो हमारी कॉटन क्रॉप है उसमें भी ये यूज होता है, कई एग्जांपल आप लोग देख सकते हो, ओके। जो टी है उस, हाँ यस वेरी गुड, जो टी है उसमें यूज कर सकते हो, कॉफी में यूज किया जा सकता है। जो प्लांटेशन क्रॉप है, ओके, प्लांटेशन क्रॉप जो है जो ऑर्चर्ड्स में लगाए जाते हैं, तो ऑर्चर्ड में इसका ज्यादा यूज किया जाता है। Okay, very good, you have enough knowledge of this subject. तो कैसे हम हम लोग इसका यूज कर सकते हैं और कैसे हम जो है अपना वाटर uh, की सेविंग कर सकते हैं, आप लोगों को you know each and everything. Okay, तो इस तरीके से जो हमारा irrigation सिस्टम है, ओके, इसमें इसके अंडर ये कुछ मेथड्स होते हैं। ओके।